आपने फिशेस के अंदर अलग अलग टाइप के Scales तो पढ़े ही होंगे, जैसे आपको कॉन्ड्रिक्थीज में प्लेकोइड Scales बताए जाते हैं और ऑस्ट्रिक्थीज के अंदर आपको साइक्लोइड और टीनोइड Scales बताए जाते हैं। तो आज हम यहाँ देखते हैं कि इनमें बेसिक डिफरेंस क्या होता है। तो यहाँ देखिए, ये जो प्लेकोइड Scales हैं ये आपको मिलते हैं शार्क के अंदर, यानी कॉन्ड्रिक्थीज के अंदर। ऑस्ट्रिक्थीज के अंदर आपको टीनोइड, साइक्लोइड और गैनोइड Scales मिलते हैं। यहाँ प्लेकोइड Scales में आपको इस तरीके की स्पेशल स्ट्रक्चर मिलती है, यही शार्क में टीथ्स भी बनाती है।